Good morning all of you. आज हम आप लोगों को आज हम आप लोगों को एएनएम फर्स्ट ईयर का subject primary health care primary health care के क्वेश्चन पेपर के बारे में बताएंगे, जो UP state medical faculty Lucknow ANM first year 2023 का सब्जेक्ट primary health care का क्वेश्चन पेपर है। देखिए, क्वेश्चन पेपर जो है मैक्सिमम मार्क्स जो है 75 अंक का है ये पेपर। इस पेपर को करने के लिए आपको तीन घंटे का समय मिला है। तो देखिए, हम आपको बताएंगे कि किस तरह से 2023 में, फरवरी 2023 में किस तरह से question paper ANM first year का जो primary health care question paper है किस तरह से पूछा गया है, इसके बारे में, जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो देखिए, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनिए, जो पाँच अंक का है। इसमें पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं और जो प्रत्येक क्वेश्चन जो है एक एक अंक का है। तो देखिए, इसमें फर्स्ट है एम एम आर वैक्सीन का विस्तृत रूप है। एम एम आर वैक्सीन का विस्तृत रूप क्या है? तो ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन है A measles mumps rubella, B option है measles mumps rabies, C option measles malaria rubella and D option है मेनिंजाइटिस मम्स रुबेला। तो जो एम एम आर वैक्सीन है उसका विस्तृत रूप है measles mumps rubella. A option जो है आपका राइट है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन कब प्रारंभ किया गया था? पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन कब प्रारंभ किया गया था? तो पल्स ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन है इसमें A year 1990, B option है ईयर 1995, सी ऑप्शन में है ईयर 1998 एंड डी ऑप्शन है ईयर 2000। ए ऑप्शन है वर्ष 1990 में, बी ऑप्शन है वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में, सी ऑप्शन है वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में एंड डी ऑप्शन है वर्ष 2000 में। तो पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन जो शुरू किया गया था, प्रारंभ किया गया था, वह बी ऑप्शन आपका राइट है, ईयर वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में, ईयर 1995 में। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय स्थित है। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन इसमें देख लीजिए, ऑप्शन दिया है। फर्स्ट ऑप्शन है ए न्यूयॉर्क में, बी ऑप्शन है पाकिस्तान, सी ऑप्शन है जिनेवा एंड डी ऑप्शन है रोम। तो डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन।
इसका मुख्यालय जो है
स्विट्जरलैंड के जिनेवा नामक स्थान पर, जो सी ऑप्शन आपका है जिनेवा, वो राइट है। डब्ल्यू एच ओ का जो मुख्यालय स्थित है वह जिनेवा में स्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, यूनिसेफ की स्थापना हुई थी। यूनिसेफ की स्थापना किस वर्ष हुई थी, कब हुई थी? तो ऑप्शन देख लीजिए, इसमें ऑप्शन दिया है, ए ऑप्शन में है 1946 वह बी ऑप्शन है 1948, सी ऑप्शन 1950 एंड डी ऑप्शन है उन्नीस सौ सत्तावन, fifty seven, nineteen fifty seven. तो यूनिसेफ का जो फुल फॉर्म है United Nation International Children Emergency Fund होता है। इसकी जो स्थापना हुई थी वह जो है स्वास्थ्य संगठन है जो अमेरिका द्वारा संचालित होता है। ये जो है अमेरिका की एक स्वास्थ्य एजेंसी है। इसकी स्थापना न्यूयॉर्क सिटी में 1946 में हुई थी, 1946 में। अगला क्वेश्चन है नर्सिंग डे। इसमें जो है लास्ट क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन है पांचवा, नर्सिंग डे कब मनाया जाता है? और तो इसमें ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन दिया है ए ऑप्शन में सात मई, बी ऑप्शन है सात अप्रैल, सी ऑप्शन है बारह मई एंड डी ऑप्शन है बारह अप्रैल। तो जो नर्सिंग डे मनाया जाता है, मिडवाइफ डे मनाया जाता है, वह सी ऑप्शन आपका राइट है, बारह मई को मनाया जाता है, इसलिए सी ऑप्शन जो है आपका राइट है, सही है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है सेकंड, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ये भी जो है पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ये इसमें भी पाँच क्वेश्चन पूछे गए हैं, प्रत्येक क्वेश्चन का जो है एक एक अंक निर्धारित है। तो देखिए इसमें जो है फुल फॉर्म पूछा गया है, जो एजन-, जो एजेंसी हैं उसके जो है फुल फॉर्म पूछे गए हैं। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ये भी पाँच अंक का क्वेश्चन है, इसमें भी पाँच प्रश्न पूछे गए हैं, प्रत्येक प्रश्न का जो है एक एक अंक निर्धारित है। तो इसमें देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन पूछा गया है वह है फुल फॉर्म। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है नर्स, नर्स का फुल फॉर्म है nurse, N U R S C, nurse का फुल फॉर्म होता है novelty, U for use, N for novelty, U for usefulness, R for responsibility, S for sympathy and E for efficiency. Next UNICEF का फुल फॉर्म है, यूनिसेफ का फुल फॉर्म है United Nation International Children Emergency Fund. UNICEF का फुल फॉर्म है United Nation International Children, Children Emergency Fund. Next, next इसी तरह है केयर, सी ए आर ई का फुल फॉर्म है Cooperative for Assistance and Relief Everywhere. Next, next है डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म है, डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, World Health Organization. Next last question है इसमें सीबीसी का फुल फॉर्म है, सीबीसी का फुल फॉर्म है complete blood count. C for complete, V for blood, C for count, complete blood count. Next, next है अगला क्वेश्चन, सही एवं गलत का निशान लगाइए। इसमें भी पांच क्वेश्चन पूछा गया है और प्रत्येक प्रश्न का जो है एक एक अंक है निर्धारित किया गया है। देखिए इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, थर्ड सही एवं गलत का निशान लगाइए।
फर्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया एनाफ्लीज मच्छर के काटने से होता है, सही है गलत है? तो मलेरिया जो है मादा एनाफ्लीज मच्छर के काटने से होता है, यह सही है। मलेरिया एनाफ्लीज मच्छर के काटने से होता है, सही है। नेक्स्ट नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, I am injection देते हैं पैंतालीस डिग्री कोड में देते हैं, सही है गलत है? तो ये गलत है। I am injection जो है फोर्टी फाइव पैंतालीस डिग्री कोड में देते हैं, यह गलत है। I am जो इंजेक्शन दिया जाता है वो पैंतालीस डिग्री कोड में देते हैं, यह गलत है। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, कोल्ड चेन में वैक्सीन को दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टोर किया जाता है। कोल्ड चेन में वैक्सीन को दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टोर किया जाता है, सही है गलत है? तो यह सही है। कोल्ड चेन में वैक्सीन को जो है दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टोर किया जाता है। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन इसमें देखिए चौथा, विटामिन डी, विटामिन डी के कमी से रो, से रतौंधी रोग होता है, सही है गलत है? तो यह गलत है। विटामिन डी की कमी से रतौंधी रोग नहीं होता है, ये जो है गलत है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट इसमें लास्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है, सही है गलत है? तो स्वास्थ्य दिवस जो है सात अप्रैल को मनाया जाता है, सही है। जो विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है वह सात अप्रैल को मनाया जाता है, सही है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा, किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। चार प्रश्नों के आपको उत्तर लिखने हैं जिसमें पांच अंक निर्धारित हैं, पांच पांच अंक निर्धारित किए गए हैं। इसमें जो है पांच प्रश्न भी पूछे गए हैं जिसमें चार के ही आपको जवाब देना है और प्रत्येक क्वेश्चन के जो है पांच पांच अंक निर्धारित हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है टाइप्स ऑफ वैक्सीन, वैक्सीन के प्रकार लिखिए, टाइप्स लिखिए इसके बारे में। नेक्स्ट है second cold chain, cold chain क्या होता है इसके बारे में लिखना है आपको। Third question record and report, and fourth question है types of immunity, immunity system के टाइप्स लिखने हैं। एंड लास्ट इसमें है पांचवा डिप्थीरिया, डिप्थीरिया क्या है इसके बारे में आपको लिखना है, शॉर्ट में उत्तर देना है, संक्षेप में उत्तर दे, देना है। लास्ट क्वेश्चन जो है पांचवा, किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर विस्तार पूर्वक लिखिए। किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर जो है विस्तार पूर्वक आपको लिखने हैं। तो देखिए प्रत्येक क्वेश्चन के लिए दस दस अंक निर्धारित किए गए हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें भी पांच प्रश्न पूछा गया है, पांचों में से चार को आपको जवाब देने हैं, जिसमें से आपको चार ही के बारे में लिखना है, डिटेल में विस्तृत में लिखना है। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है इम्यूनाइजेशन शेड्यूल, इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के बारे में आपको लिखना है।
टीकाकरण से संबंधित शेड्यूल के बारे में, सारणी के बारे में, वैक्सीन किस तरह से दिया जाता है, वैक्सीन के कितने प्रकार हैं, इन सभी के बारे में जो आपको लिखने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन विस्तृत में। सेकंड क्वेश्चन, बीमारी की परिभाषा लिखिए, इसके कारण तथा वर्गीकरण के बारे में लिखिए। बीमारी की क्या डिफिनीशन है और इसके क्या कॉजेज हैं और इसके वर्गीकरण के बारे में, कितने भागों में इसको वर्गीकृत किया गया है इसके बारे में। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन, इन्फेक्शन किसे कहते हैं, संक्रमण जिसे कहते हैं इन्फेक्शन। इन्फेक्शन मीन्स होता है संक्रमण, किसे कहते हैं, क्या होता है संक्रमण, इसके कारण तथा प्रकार के बारे में लिखिए, इसके कॉजेज और इसके टाइप्स के बारे में लिखना है। इन्फेक्शन मीन्स संक्रमण, संक्रमण के किसे कहते हैं, संक्रमण किस तरह से होता है, किस तरह से फैलता है, और इसके कॉजेज लिखने हैं और इसके टाइप्स के बारे में लिखना है, इसके प्रकार के बारे में लिखना है आपको विस्तृत में। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन देखिए, रोग रोगाणुनाशक और विसंक्रमण डिसइंफेक्शन एंड स्टेरिलाइजेशन की परिभाषा तथा स्टेरिलाइजेशन की विधि लिखिए। रोगाणुनाशक और विसंक्रमण की जो है आपको डिफिनीशन देनी है, परिभाषा लिखनी है और विसंक्रमण स्टेरिलाइजेशन की जो है विधि लिखनी है, इसकी कौन-कौन सी विधि होती हैं। नेक्स्ट पांचवा इसमें लास्ट क्वेश्चन है, नमूना एकत्रित करने के सिद्धांत तथा इसकी विधि के बारे में लिखिए। नमूना एकत्रित करने के सिद्धांत के बारे में लिखना है, इसके क्या सिद्धांत हैं और इसकी जो है विधि क्या है, इसके बारे में आपको डिटेल में लिखना है।
Thank you. I love you.